Welcome back the channel. I hope you all guys absolutely fine. So guys, इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CRPF Recruitment 2019 के बारे में, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप लोग CRPF में जॉब करने में इंटरेस्टेड है तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक बिना स्किप किए देखेगा, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं आप सभी के साथ में। और अगर वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो इस वीडियो को एक लाइक करना और आगे भी Defence जॉब की लेटेस्ट अपडेट को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं CRPF रिक्रूटमेंट है 2019 के लिए लोकसभा चुनाव में ड्यूटी के लिए 1600 पदों पर कांस्टेबल की स्पेशल भर्ती। इलेक्शन के टाइम पर यह भर्ती आई हुई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भर्ती होने वाली है। यहाँ पे देख सकते हैं CRPF रिक्रूटमेंट भर्ती में आप सभी का स्वागत है। उसके बाद यहाँ पे देखिए CRPF की नई भर्ती में आपका स्वागत है। इस भर्ती में हम, हम आपको CRPF में निकली हुई एक नई भर्ती के बारे में बताएंगे। यहाँ पे थोड़ा सा नोट करके ध्यान रखिएगा, यह भर्ती केवल एक दिन में ही संपन्न होगी क्योंकि लोकसभा चुनाव के लिए स्पेशल जवानों की ज़रूरत है। इस भर्ती में चयनित सैनिक की ड्यूटी लोकसभा इलेक्शन में लगेगी। इसमें सेलेक्ट कैसे होना है इसकी पूरी जानकारी नीचे दी गई है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं CRPF रिक्रूटमेंट है 2019 के लिए लोकसभा चुनाव में ड्यूटी लगेगी और 10वीं पास केवल एक दिन में आपकी भर्ती होनी है। जल्दी फिजिकल और नौकरी। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे CRPF यानी कि केंद्रीय पुलिस बल सरकार की इस Defence फार्म में अभी तक वेतनमान में इक्कीस हज़ार पाँच सौ छाछठ पद खाली हैं। इसके लिए बोर्ड पहली बार कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल के लिए आवेदन आमंत्रित कर रहा है और इसके फॉर्म की जानकारी नीचे दी गई है। अप्लाई ऑनलाइन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। गृह मंत्रालय की एक रिपोर्ट के अनुसार आ, सभी अर्धसैनिक बलों में यदि कुल अधिकतम खाली पदों की बात करें तो सबसे ज़्यादा CRPF में खाली पद हैं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन। पोस्ट नेम आपकी कांस्टेबल की होने वाली है, पदों की संख्या 1627 होने वाली है और वेतनमान 25,500 से इक्यासी हज़ार रुपये आपको मिलने वाला है। एक चीज़ और नोटिस करिएगा, यहाँ पे आपका टेंथ प्लस टू मांगा गया है, कांस्टेबल जीडी के लिए 10वीं पास मांगा गया है। और फिजिकल की बात करें तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपका ऊंचाई होना चाहिए और महिला के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर का, और छाती केवल पुरुष के लिए 80 सिंपल सा और 85 फुलाने के बाद। और राष्ट्रीयता की बात करें तो इंडियन आप भारतीय होने चाहिए। आयु सीमा 18 से लेकर 30 वर्ष होनी चाहिए। उसके बाद नौकरी करने का स्थान आपको पता होगा कि ये Defence जॉब है तो ऑल इंडिया में कहीं भी पोस्टिंग दी जाएगी। इस भर्ती में केवल फिजिकल होना है, फिजिकल के आधार पर ही आपका चयन होगा। फिजिकल के लिए कुछ प्रोसेस है, जैसे कि 1600 मीटर की दौड़ है जिसके लिए आपको मिनिमम 7 मिनट का टाइम दिया जाएगा और पुरुषों के लिए 800 मीटर का दौड़ 4 मिनट में और महिलाओं के लिए जो है तो 800 मीटर 4 मिनट में और पुरुषों के लिए 1607 मिनट में। लंबी कूद 3.5 मीटर और फीमेल के लिए 3 मीटर और हाई जंप 1.05 मीटर और फीमेल के लिए 90।
ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी। और उसके बाद शॉर्ट पुशअप की बात करें तो सेवन पॉइंट टू सिक्स किलो का आपका केजी का रहेगा वो जो गोला होता है फेंकने के लिए और फेंकने के लिए। और यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये भर्ती एकदम हिडन है, यानी कि छुपी हुई भर्ती है। इस भर्ती का नोटिफिकेशन आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा क्योंकि ये भर्ती सार्वजनिक नहीं निकाली गई है। ये भर्ती केवल उन्हीं के लिए यहाँ पे पूरा बताया गया है कि जो डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं और जिनको ये नोटिफिकेशन मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए, सुबह चार बजे से लिंक एक्टिव होगा, अगले दिन के लिए, कल के लिए बोला जा रहा है। और अप्लाई ऑनलाइन का लिंक भी दे दिया गया है। आवेदन केवल जनरल और ओबीसी के लिए पचास रुपये, बाकियों के लिए फ्री रखा गया है। और यहाँ पे देखिए, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप लोग वहाँ से डायरेक्ट अप्लाई कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।